आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार की recipe जो कि है gajar paak, gajar ki barfi. तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने गाजर लिया है 600 ग्राम, इसे काट लिया है, इसे हम पीस लेंगे पल्स मोड पर। ये मैंने लिया 3 टेबलस्पून के करीब आटा, घी, चीनी हमने लिया है 150 ग्राम या स्वाद के अनुसार डालें। कुछ हमने लिया है ड्राई फ्रूट्स जिसमें है पिस्ता और बादाम, और हमने लिया है खोआ जो कि है 50 ग्राम। अगर आपके पास खोआ ना हो तो आप उसके जगह दूध पाउडर ले सकते हैं, वो भी 50 ग्राम। तो पैन रख करके हम सबसे पहले पैन को गर्म कर लेंगे। Then हम उसमें डालेंगे आटा। आटा को हमको भूनना है। आटा को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से सौंधी सौंधी खुशबू ना आ जाए, इसका रंग चेंज ना हो जाए। और आटा को हम लो फ्लेम पे भूनेंगे, फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। आटा की जगह आप मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे पर्सनली स्वीट्स में मैदा पसंद नहीं है। तो देखिए आटा हमारा भून चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं दूसरी प्लेट में। पैन हमारा अभी भी गर्म है, इसमें हम ऐड कर लेंगे 50 ग्राम खोआ जो मैं पहले दिखाई थी। इसे हम भूनेंगे। अगर आप दूध पाउडर का यूज़ कर रहे हैं तो ये पूरा प्रोसेस आप स्किप कर सकते हैं। तो हम भून लेते हैं खोआ को। लाइट हो गया, देखिए खोआ भुन गया है। अब हम इसे इसमें टोटल 3 टू 4 मिनट्स लगे हैं। घी ऐड कर देंगे पैन में। 3 टेबल स्पून के करीब हमने घी ऐड किया है। अब हम उसमें डाल देंगे दरदरा कसा हुआ हमारा गाजर। नहीं सॉरी, ये कसा हुआ नहीं है, ये पीसा हुआ है। और आपको भी ध्यान रखना है, इसे कसना नहीं है, इसे पीसना ही है। दरदरा पीसना है, कसना बिल्कुल भी नहीं है। देखिए गाजर हमारा भुन गया है। पहले किस कलर में था, अभी किस कलर में है। अभी हमें भूनते हुए 15 से 20 मिनट पूरे लगे हैं। गाजर हमारा भुन गया है। अब हम एक पैन चढ़ाएंगे जिसमें हमने हाफ लीटर काउ मिल्क लिया है, मलाई के साथ बॉइल्ड मिल्क है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा भुना हुआ गाजर। इसे ऐड करने के बाद हमें इसे पकाना है दूध के साथ लगभग 7 से 8 मिनट तक कंटिन्यूसली चलाते हुए। ये जिस तरह से गाढ़ा होते जाएगी तो ये जल सकता है, इसलिए ध्यान रखते हुए चलाना है। इसमें हम खोआ ऐड कर देंगे, भुना हुआ खोआ। खोआ ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करना है। खोआ उसमें घुल जाएगी, दिखेगी नहीं। खोआ डालने के बाद हम इसे 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। Then हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी, जो कि हमने लिया 150 ग्राम। ये परफेक्ट है, बट अगर आप ज़्यादा तेज़ खाते हैं तो थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं। चीनी डालने के बाद ये पतली हो जाएगी, देखिए किस तरह की हो गई। बट घबराने वाली कोई बात नहीं है, सारा मॉइस्चर हवा हो जाएगा। तो ये हो गया। तो ये पकाते पकाते हमें 6 से 7 मिनट हो चुका है। देखिए वाटर भी रिड्यूस हो चुका है, चीनी जो रिलीज़ की थी। अब हम डाल देंगे थोड़े से नट्स इसमें, बादाम और पिस्ता कटे हुए। डालने के बाद इसे फिर से हम चलाते हुए मिक्स करेंगे।
इस तरह से इसमें बबल्स हो रहे हैं, ये भून गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके आटा डालेंगे और चलाते रहेंगे। इस बात का ध्यान रखना है, हाथ बिल्कुल भी नहीं रोकना है, वरना इसमें लम्स बन जाएंगे और सारा मेहनत हमारा बेकार हो जाएगा। तो आटा डालते रहे और चलाते रहे या किसी की हेल्प ले लें, जैसे मेरी हेल्प मेरी मम्मी कर रही है, वो आटा डाल रही है और मैं चला रही हूँ। तो इस तरह से करते करते देखिए जमने की कंसिस्टेंसी तक पकाना है। तो ये हमारा हो गया है रेडी। इसे हम गैस पर से हटा लेते हैं, हो गया। और एक थाली को हम ग्रीस कर लेते हैं। तो देखिए एक ग्रीस्ड थाली हमने ले लिया है। आपके पास कोई कंटेनर हो तो आप उसमें जमाएं। अब हम इसमें सारा मिश्रण डाल लेंगे गाजर का। अभी बहुत गर्म है, लेकिन हमें इसे गर्म में ही सेट करना है, फिर ये सेट नहीं होगी। सारे मिश्रण को हमने थाली में ले लिया है। इसे चारों तरफ से हम इवन करेंगे, चौकोर में, ऊपर से नहीं करेंगे। एक बॉल प्लेट में घी लगा के ले लिया है और इस तरह से घुमाते घुमाते हुए इसे थोड़ा सा हम बैठा लेंगे। देखिए इस तरह से कर लेना है, पूरा इवन नहीं करना है वरना देखने में अच्छी नहीं लगेगी। gajar paak इसी तरह से थोड़ी होती है जो ओरिजिनल gajar paak होती है। तो देखिए इस तरह से सेट कर लेंगे हम। और साइड से आप कट भी कर सकते हैं इवन करने के लिए, मैं नहीं काटी हुई इसे। ऊपर में हम थोड़ा इसमें नारियल डाल रहे हैं, नारियल का बुरादा कस करके नारियल को। आप इसकी जगह डेसिकेटेड कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये ऑप्शनल है, अगर ना हो तो स्किप करें। फिर हम थोड़े से इसे दबा देंगे ताकि नारियल इसमें सेट हो जाए। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हमारी ड्राई फ्रूट जो कि पिस्ता काजू था। अगर ना हो तो स्किप करें, ये भी ऑप्शनल है, बट टेस्ट भी आ जाता है और देखने में थोड़ा सुंदर भी लगता है, है ना। तो इस तरह से हमने इसे कर लिया है गार्निशिंग अच्छे से। थोड़ा सा हम इसे इस तरह से दबा देंगे हाथों से ताकि ये फिक्स हो जाए। अब हम इसमें निशान लगा लेंगे कटिंग की। कटिंग की निशान इसलिए लगाना ज़रूरी क्योंकि ये अभी ना गर्म भी है और मुलायम भी है। तो अब हम इसे छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। आप इसे ज़रूर बनाना। मुझे साइड थोड़ा अनइवन लग रहा था तो मैं इसे कट करके हटा दे रही हूँ, अच्छा नहीं लग रहा है। अब देखिए इसका लुक जो आएगा, अब आप देखना, देखो कितना अच्छा लग रहा है ना। तो इसे अब हम छोड़ देते हैं एक घंटे के लिए, एक घंटे में मिलती हूँ। तो एक घंटा हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। ध्यान से आराम से निकालें, ये काफ़ी सॉफ्ट है। तो इस तरह से हम सारा निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारा gajar paak gajar ki barfi बनकर हो गई है रेडी। मीठा मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, बट ये रेसिपी ना एकदम परफेक्ट है, आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.
आज मैं बनाऊंगी सबके लिए gajar ka halwa. ये मैं काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में बना रही हूँ घर में और ये बिल्कुल दानेदार टेक्सचर में आएगा। इसमें हम गाजरों को घिसेंगे भी नहीं और बहुत ही कम घी में हम इसे बना के रेडी करेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो को। तो यहाँ पर मैंने चार किलो के करीब गाजर लिया है, बिल्कुल रेड रेड गाजर है। तो गाजरों को हम पहले सफाई कर लेंगे, छील लेंगे इस तरीके से। और जो छोटे गाजर है मैं उसे हाथ पे इस तरीके से रख करके छील रही हूँ। यहाँ पर लाल गाजर ही आपको लेना है हलवा के लिए। रेड वाला जो गाजर आता है उसमें मिठास भी काफ़ी होती है, ऑरेंज वाले गाजर में मिठास उतनी नहीं होती है। और अभी ठंड का समय है तो गाजर काफ़ी अच्छा आता है। बड़े गाजर को आप किचन प्लेटफॉर्म पे रख करके इस तरीके से सफाई कर सकते हैं आराम से। बेसिकली हम लोग गाजर के हलवा में लाल वाले गाजर का ही यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें मिठास ज़्यादा होती है। ऑरेंज वाले गाजर में मिठास नहीं होती है और उसका हलवा भी स्वादिष्ट नहीं बनता है। तो हम जब भी गाजर लेंगे तो लाल देख के ही लेंगे। और आप एक प्रांत में पानी रखिएगा और गाजरों को सफाई कर करके उसमें डालते जाएंगे। बेसिकली हमारे पास क्लीन करके तीन किलो गाजर के लगभग बचा है, क्योंकि एक केजी के लगभग तो इसमें से छील के और टॉप और बॉटम के पार्ट को निकालने के बाद हुआ था। तो यहाँ पर देखिए गाजरों के लिए ना मैंने एक स्ट्रेनर ले लिया है, उसके नीचे एक बर्तन रख लेंगे ताकि एक्सेस पानी जो है किचन काउंटर में नहीं गिर के बर्तन में जाए। और इस तरीके से हम सारे गाजर को पानी से निकाल लेंगे। बाहर में गाजर के हलवे को अच्छा लुक देने के लिए इसमें फूड कलर मिलाया जाता है, लेकिन हमें इसकी ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि गाजर आप ऑलरेडी देख सकते हैं कितनी रेड है और काफ़ी अच्छी मतलब इसकी कलर आएगी हलवे की। तो हम सारे गाजर को इस तरीके से स्ट्रेनर में रख लेंगे ताकि एक्सेस पानी इसका निकल जाए। गाजर का कलर इतना अच्छा है कि वो कलर पानी में भी आ चुका है। तो अब हमारा गाजर रेडी है, तो बनाते हैं हम इसका हलवा। तो सबसे पहले हम गैस को स्लो करके फ्लेम को उस पर रखेंगे cooker, उसमें डाल देंगे हम घी। घी का ही आप यहाँ पर यूज़ करें, तेल या बटर का यूज़ मत कीजिएगा। तो यहाँ पर घी मैंने डाल दिया, घी जमा हुआ तो अंदर ही मैं चम्मच छोड़ दे रही हूँ। अब इसी घी में जब घी गर्म हो जाए तो आप सारे गाजर को इसमें ऐड कर दीजिएगा। cooker यहाँ पर मैं बड़े वाला ली हूँ, पाँच लीटर का cooker है। तो इस तरीके से सारे गाजर को ऐड कर दीजिए और जो गाजर बड़ा लगे तो उसे इस तरीके से ना हाथों से तोड़ करके आप इसमें डाल दीजिए। तो सारे गाजर को हम इसी तरीके से ऐड कर देंगे इसमें।
देखिए, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ लीटर दूध। ये दूध ना उबाला हुआ है और ये गाय का दूध है, आप भैंस का दूध भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस पे काफ़ी मलाई आई हुई है, तो मैं मलाई के साथ ही इसे डालूंगी। ये जो गिलास है ना जिसमें मैं दूध नाप रही हूँ, ये हाफ लीटर का ही है, इसमें हाफ लीटर ही आता है कोई भी चीज़। तो मैं इसमें अभी दूध नाप करके सारे को मैं गाजर में डाल दी हूँ। अब इसमें मैं डाल दूँगी दो पिंच के करीब नमक। अब नमक डालने से आप ये मत सोचिए कि हलवा नमकीन हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इससे स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है मीठे चीज़ का, नमक डालने से हल्का सा। अब मैं इसमें ढक्कन लगा करके दो विसल आने दूँगी मीडियम फ्लेम पे। मीडियम फ्लेम पे दो विसल आने दे और उसके बाद हम cooker को उतार लेंगे। यहाँ पर दो विसल आ चुकी है, cooker को हटा लेती हूँ और ख़ुद से ठंडा होने देती हूँ। इतने देर में गैस पर हम मावा भून लेंगे। यहाँ पर हमने हाफ के जी मावा लिया है। अब अगर आपके पास मावा ना हो तो यहाँ पर आप डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम दूध पाउडर ऐड कर सकते हैं। और दूध पाउडर आपको कब ऐड करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अगर मावा है तो आप ये प्रोसेस करेंगे, अगर नहीं है तो आप इस प्रोसेस को स्किप कर देंगे। यहाँ पर आपको फ्लेम मीडियम रखनी है या फिर स्लो रखनी है और इसे लगातार हाथ चलाते हुए हम मावा को भूनेंगे। मावा को भूनने में आपको पाँच से छः मिनट आराम से लग जाएंगे। और जब मावा इस तरीके से हल्का हल्का पिघलने लगेगा तो वो घी रिलीज़ करता है। तो मावा को आपको लगातार भूनते रहना पड़ेगा। तो जब तीन से चार मिनट हो जाएंगे तो मावा कुछ इस तरीके का हो जाएगा, घी पूरा ही रिलीज़ कर देता है। तो इस समय आप जो भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डालना चाहते हैं जितना भी, तो इस समय आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पर बादाम को और किशमिश को डाल रही हूँ। आप इसके जगह काजू, पिस्ते ये सब भी डाल सकते हैं और नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए मावा हमारा बहुत ही अच्छे से भून गया है, पैन पूरा छोड़ रहा है। तो बस मावा को हमें इतना ही भूनना है। यहाँ पर जिस चीज़ का अल्टरनेटिव हो सकता है मैं वो आपको बताते जाऊंगी। अब मैं यहाँ पर गैस बंद कर दूंगी और चलिए हम cooker को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए cooker जो है काफ़ी अच्छे से ठंडी हो गई है। और अब हम यहाँ पर गाजर चेक कर लेंगे, क्योंकि हमें गाजर यहाँ पर पूरा मैशी नहीं चाहिए, हलवा नहीं चाहिए, ऐसा चाहिए कि मतलब आराम से कट जाए। देखिए इस तरीके का जब हम इसमें काटेंगे कितने अच्छे से गाजर पक गया है। तो आपको भी ध्यान रखना है मीडियम फ्लेम पे दो विसल ही लगाना है। तो यहाँ पर वापस से गैस ऑन करके मैंने मावा वाला कढ़ाई रखा है और उस कढ़ाई में मैं सारे गाजर और मिल्क को अब ऐड कर दूंगी।
तो इस तरीके से सारे गाजर को मैंने ऐड कर दिया है मावा में। काफ़ी गर्म है तो ये प्रोसेस बहुत ही ध्यान से करें कि बर्तन मैंने काफ़ी छोटा ले लिया था हलवा के लिए, तो मैंने इसे हटा करके फिर बड़ी सी आयरन की कढ़ाई मैंने इस पर चढ़ाई और फिर सारे गाजर और दूध को, मावे को मैंने इसमें पलटा और फिर मैं बनाई। चाहती तो मैं इस क्लिप को कट कर सकती थी, लेकिन मुझे आपको दिखाना था कि मैंने जो गलती आज किया है वो गलती आप कभी ना करें। दूध उफनता है तो हमेशा ये सब काम सावधानी से करें। सारे हलवे को मैंने बड़े से कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसे हम अच्छे तरीके से एक बार चला देंगे ताकि मावा, गाजर और दूध अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। और इसे अब मैं छोड़ देती हूँ, इसमें काफ़ी मॉइस्चर है। और एक तरफ मैं इलायची को कूट लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सात से आठ इलायची लिया है, हरी इलायची, और इलायची को मैं अच्छे तरीके से क्रश कर लूँगी। हल्का सा दरदरा कूटना है आपको भी। तो ये मैंने कूट लिया है और इसे अब मैं एक बॉल में निकाल के छिलका अलग कर लूँगी और इसके अंदर के बीज को अलग कर लूँगी। तो छिलका का आप क्या कर सकते हैं, या तो आप गरम मसाला में डाल दीजिए, गरम मसाला पीसने के समय इसे डाल के पीस लीजिए, या फिर जब चाय बनाते हैं तो चाय में डाल लीजिए, या फिर आप इसी हलवे में भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसे अलग कर लूँगी। छिलका अलग कर चुकी हूँ और इलायची पाउडर को मैं अब हलवे में डाल लूँगी। तो ये एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब हुआ है और सभी को अच्छे तरीके से मिला लूँगी। यहाँ पर अगर आपके पास इलायची पाउडर ना हो या इलायची ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इस तरीके से ना मिला दीजिए अच्छे तरीके से। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ लीटर दूध और खोआ की जगह आप दूध में दूध पाउडर को घोल करके इसी समय डाल देंगे। टोटल हमने वन लीटर दूध का यूज़ किया है। अब यहाँ पर आपको ऐसी कलछी लेनी है जिसका बैक थोड़ा मुड़ा हुआ हो, जिससे आप गाजर को आराम से कढ़ाई के कॉर्नर पे इस तरीके से रख करके स्मैश कर सके और साइड्स को आप स्क्रैप करते हुए हलवे में मिलाते जाएँगे। देखिए इस तरीके से आपको भी करना है। मैं दूसरा तरीका भी आपको दिखा दूंगी। तो इस तरीके से करते करते ना हलवा अपने आप दानेदार बनता जाएगा। बहुत ही अच्छा हलवा ऐसे बनता है। और अगर आप कलछी से नहीं करना चाहते तो इस तरीके से पोटैटो स्मैशर ले लीजिए, जिसे पाव भाजी स्मैशर भी कहते हैं। कलछी की तुलना में मुझे स्मैशर से ज़्यादा आराम है, तो आप देख लीजिएगा, जिससे आपको ज़्यादा आराम हो आप उसी से कीजिएगा। बहुत ही अच्छा हलवा इससे बनता है और एकदम दानेदार हलवा बन कर के आता है। तो मैंने इसे अच्छे से स्मैश कर दिया है और इसमें जितना भी मॉइस्चर है इसे हमें ख़त्म करना है। यहाँ पर बीच-बीच में चलाते रहिएगा और जब हलवा की कंसिस्टेंसी इस तरीके की आ जाएगी कि मॉइस्चर इसमें आधा से ज़्यादा ख़त्म हो जाएगा, तब हम यहाँ पर शुगर ऐड करेंगे। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, लेकिन 700 ग्राम इसमें परफेक्ट है। इसे अच्छे तरीके से मिला दीजिए। यहाँ पर शुगर पहले मत ऐड कीजिएगा, वरना ऑलरेडी gajar ka halwa टाइम टेकिंग वाला काम है।
शुगर अगर शुरुआत में ही ऐड कर देंगे तो ये पकने में और भी ज़्यादा समय लेगा। शुगर ऐड करने के बाद ये पूरी लिक्विडी फॉर्म में आ जाती है इस तरीके से, क्योंकि शुगर का भी वाटर रिलीज़ होता है। और देखिए बहुत सारा मॉइस्चर अब वापस से इसमें आ गया है। तो ये जब तक ख़त्म नहीं होता है तब तक हमें इसे फ्राई करना है बीच-बीच में। हलवा को फ्राई करते हुए 45 टू 50 मिनट्स हो चुके हैं। जब लास्ट में लगे कि हलवा काफ़ी तेज़ी से सूख रही है तो उस समय आपको पूरा ध्यान इस पे रखना है, क्योंकि ये स्टेज होती है हलवा जलने की। तो इसमें आप एक स्पैचुला ले लीजिए और उससे एकदम नीचे से आपको चलाना है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा हलवा बिल्कुल भी सटना नहीं चाहिए। अगर जल जाएगा हलवा तो बहुत ही ख़राब स्वाद आता है। यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक बता देती हूँ, अगर ऐसे कभी हलवा या कोई चीज़ जल जाए तो एक काम करें, उसे नीचे से बिल्कुल भी ना खरोचे, ऊपर से निकाल ले और नीचे वाला बर्तन में ही सटे रहने दे, बर्तन को ही हटा दे। फिर जो ऊपर से आपने जो खरोचा है उसे दूसरे बर्तन में डाल के वापस से उसे बनाएं। जब यहाँ पर हलवे में ऊपर में दूध आना बंद हो जाए, देखिए इस तरीके से, मतलब हलवा अच्छे से भून गया है, उस समय घी रिलीज़ होने लगता है हलवा से। तब आप उसमें दो चम्मच घी और डालें और उसे अच्छे तरीके से 15 से 20 मिनट के लिए और भून लें। हलवा पकने का इंडिकेशन यही है, मॉइस्चर ख़त्म होकर के हलवा जो है घी रिलीज़ करेगी। और देखिए इस हलवे को हमने इतना भूना है कि अब इससे साइडों से घी निकल रही है। हलवा हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम गर्मा-गर्म हलवा को सर्व करते हैं। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़िंदगी में मैंने पहली बार ये gajar ka halwa बनाया और ये बिल्कुल परफेक्ट बना, इसलिए अगर आप भी बिगनर्स हैं तो एक बार में आपसे भी परफेक्ट बनेगा, तो ज़रूर बनाइए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.